Ranchi शहर से लगभग एक घंटे की दूरी पर लोकेटेड ये है Jonha Falls. और भैया ये नज़ारा अगर आपने रांची में आके नहीं देखा या फिर आप रांची में रहते हैं फिर भी Jonha Falls नहीं पहुँचे तो भैया बहुत ही गलत बात है। वीकेंड पे एक घंटे का टाइम निकालिए और यहाँ पे पहुँच जाइए। और अगर भैया फिर भी टाइम नहीं है तो इस वीडियो के द्वारा आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ये जगह है और नेचर के कितनी क्लोज है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पे। और ये जो हसीन वादियाँ आप देख रहे हैं ना, ये है भैया रास्ता Jonha Falls की तरफ जाने का। सीता फॉल्स या Jonha Falls दोनों का सेम ही रास्ता है, आगे जाके सिर्फ दो तीन किलोमीटर का डिफरेंस है। तो मोटा मोटा अगर बात की जाए तो रांची सिटी से एक घंटे का जो रन आपको करना पड़ेगा, एक से सवा घंटा, बाकी डिपेंड करता है भैया कितने हैवी ड्राइवर आप हैं, तो टाइम थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकता है। आज हम जा रहे हैं गाड़ी से, बाकी भैया रास्ता मैंने आपको दिखा दिया। इससे पहले जो वीडियो कवर किया दसम फॉल्स का, तो वो थोड़ा सुनसान रास्ता था, लेकिन ये वाला रास्ता जो है लगभग इस पर ट्रैफिक आपको थोड़ा थोड़ा मिलता रहेगा। ये जगह जिस पॉइंट पे आके जो सीता फॉल है और Jonha Falls का रास्ता अलग अलग हो जाता है। यहाँ से आप देख सकते हैं सामने की तरफ जाएंगे तो सीता फॉल्स है और राइट साइड में मुड़ेंगे तो Jonha Falls है। और आज हम भैया आपको Jonha Falls लेके चल रहे हैं। एक दिन में अगर आप जल्दी आते हो तो दोनों फॉल जो है कवर कर सकते हो। ये नीचे की साइड है जहाँ पे हमने पार्किंग कर दी है। और अगर मैं बात करूँ एंट्री की तो यहाँ पे दस रुपये पर एडल्ट जो है चार्जेस आपको देना पड़ता है, आप इस एरिया में एंट्री करते हो तभी। बाकी ये गाड़ी यहाँ पे पार्किंग हो गई, पार्किंग की फ़ीस जो है चालीस रुपये है और ये अनऑथोराइज पार्किंग मैं कह सकता हूँ, क्योंकि एक ऊपर की पास गेस्ट हाउस जहाँ पे बना हुआ वहाँ पे एक ऑथोराइज पार्किंग है, उसका भी मैं आपको दिखाऊँ कितना कुछ एरिया है, वहाँ पे भी आप जा सकते हो, ये हमें बाद में पता लगा था। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि सुबह आठ बजे से लेकर लगभग चार बजे तक जो है फॉल की टाइमिंग है, तो आप साढ़े चार बजे तक वहाँ से नीचे से निकल लें और साढ़े चार बजे के बाद यहाँ से एंट्री भी जो है बंद कर दी जाती है। बट ऐसा कुछ हमें देखने को नहीं मिला, क्योंकि भैया टाइम पे डिपेंड करता है कि अगर बारिश वारिश नहीं हो रही होगी तो आप इतनी देर में जाके वापस, क्योंकि चार साढ़े चार के बाद अगर नीचे भी जाएंगे तो कुछ देख नहीं पाएंगे। इस साइड से हम आए थे और इस साइड जो है रेस्ट हाउस बना हुआ है और जो ऑथोराइज्ड पार्किंग जो है वो है। और ये पार्किंग जो है ना, इसका चार्ज जो है ना वो भी मैं आपको दिखाऊँ। मीन वाइल आपको दिखा दूँ, इस साइड कुछ रेस्टोरेंट्स वगैरह छोटे छोटे बने हुए हैं और यहाँ पे आप गाड़ी या बाइक अपनी पार्क कर सकते हो ऊपर की साइड अगर आते हो तो। और मैं तो आपको सजेस्ट करूँ कि यहीं आइए। और ये भैया सरकारी बंदे बैठे हैं, पार्किंग वेट करें, क्योंकि गाड़ियाँ जो लोग हैं नीचे खड़ी कर देते हैं हम जैसे, और ऊपर कोई पहुँच नहीं पाता। पच्चीस रुपये गाड़ी की पार्किंग और पंद्रह रुपये बाइक की जो है पार्किंग यहाँ पे लगती है। तो भैया सरकारी पार्किंग है तो आप यहीं गाड़ी लेके आएँ। बाकी इस साइड से आए थे और हमें इस साइड को जाना है। यहाँ पे छोटे मोटे रेस्टोरेंट है जहाँ पे अगर आप ज़्यादा लोग हैं तो ऑर्डर दे के जा सकते हैं, आते टाइम अपना खाना खा सकते हैं। मोटा मोटा दो से ढाई घंटे आपको टाइम पे बड़े आराम से आप यहाँ पे स्पेंड कर सकते हो। तो चलिए नीचे की साइड चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ नज़ारे आपको देखने को मिलते हैं। मीनवाइल एक चीज़ बता दूं, जगह जगह पे बैठने का अरेंजमेंट किया और झारखंड सरकार का एक काम तो भैया काबिल तारीफ़ है कि सफाई और बाकी जो है ना मैनेजमेंट वो ना फर्स्ट क्लास है। और भैया आप देख सकते हैं कितना बढ़िया अरेंजमेंट यहाँ पे किया गया, साइन बोर्ड्स वगैरह सब प्रॉपर लगे हुए हैं। और यहाँ पे एक जगह बनी हुई है जहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा बहुत रेस्ट करना चाहो कर सकते हो। बाकी अब भैया असली काम शुरू होता है।
साढ़े सात सौ के राउंड जो है स्टेयर्स हैं टोटल, जिससे आपको नीचे जाना पड़ता है। और बहुत अच्छी चीज़ ये है कि जो स्टेयर्स हैं अगर बारिश भी हो जाए तो भी स्लिपरी नहीं होती। बाकी सजेशन यही है कि भैया थोड़े जूते अच्छे पहन के आएँ। इस साइड भी आप जा सकते हैं अगर ऊपर से आपको नज़ारा देखना है तो। बाकी भैया मतलब वीडियो बनाना है और आपको कुछ अच्छे नज़ारा दिखाना है तो हमें इस साइड नीचे की साइड जाना पड़ेगा। और यहाँ पे लगभग आधा रास्ता हम कवर कर चुके हैं, साढ़े तीन सौ सीढ़ियाँ अभी बाकी बची और उस जगह पे कहीं हमें जाना है जहाँ से हमें फॉल का बढ़िया नज़ारा जो है दिख जाए। तो चलिए चलते हैं और आगे का रास्ता भी तय कर लेते हैं। बाकी भैया जो मैं बता रहा था आपको, इसमें एक चीज़ और ऐड ऑन कर देता हूँ कि भैया छाता अपना बिल्कुल भी ना भूलें अगर आप बच्चे के साथ आ रहे हो तो। और ये देखो कितनी बढ़िया बढ़िया जो नज़ारे हैं ना वो आपको देखने को मिलेंगे। और आज जो है भीड़ थोड़ी कम है क्योंकि ज़्यादा भीड़ जो रहती है अक्टूबर से जनवरी फरवरी के बीच में ही रहती है। तो दोस्तों ऑलमोस्ट सफ़र जो है पूरा हो चुका है और यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं एकदम नीचे की साइड। और यहाँ पे एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, इस साइड आप जाएंगे तो एक व्यू पॉइंट यहाँ से दिखेगा और एक व्यू पॉइंट जो है थोड़ा नीचे की साइड इस साइड से जाएंगे तो देख सकते हैं। बाकी नीचे के पूरा डिटेल में आपको दिखाऊंगा। मीनवाइल पहले यहाँ चलते हैं और यहाँ से जो व्यू आने वाला है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो भैया अगर आप यहाँ पहुँचते हैं ना तो कुछ एक मोटा मोटा जो पूरा फॉल है उसका एरिया आपको दिख जाता है और देख सकते हो कितना बढ़िया और सुंदर नज़ारा जो है आप यहाँ से देख सकते हैं। और नीचे जो लोग वहाँ पहुँचे हुए हैं वहाँ भी हम चलेंगे और आपको वहाँ का नज़ारा भी दिखाएंगे और नीचे का पूरा एरिया जो है कवर करने वाले हैं। इवन वहाँ तक देखो, मतलब जहाँ तक जाया जाएगा कोशिश करेंगे कि जाके आपको जो व्यू आने वाला है वो आपको दिखाएँ। अब भैया पार्टनर लोग नीचे पहुँच गए हैं, वहाँ पे जा रहे हैं, तो हम भी एक काम कर लेते हैं, नीचे चलते हैं और नीचे से आपको कैसा व्यू आने वाला है वो भी मैं आपको ज़रा दिखा देता हूँ। तो ये देखो दोस्तों, वहाँ पे मैं थोड़ी देर पहले खड़ा था जब आपको मैं बता रहा था, और इस साइड से नीचे आ गया हूँ यहाँ पे। और अब ज़रा ये भी चीज़ें दिखा देता हूँ कि हैंडीक्राफ्ट की आइटम अगर कुछ खरीदना चाहें तो भैया ख़रीद सकते हैं। हमने क्या ख़रीदा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये भैया बच्ची के लिए हमें बहुत ही मस्त और बिल्कुल यूनिक सी चीज़ लगी। ये खिलौना जो है ये तो पूरा भैया नोएडा तक पहुँचने वाला है और बहुत ही लाजवाब। और ममता देखो कितनी खुश है, तो सोच सकते हो कि यार ये इसको देख के कितना खुश हुई होगी। बाकी भैया कुछ भी खरीदना चाहे तो आप भी यहाँ से कुछ और ख़रीद सकते हैं। बाकी हम नीचे चलते हैं और देखते हैं यहाँ से क्या नज़ारे मिलने वाले हैं। और देख लो भैया काफ़ी बड़ा एरिया जो है यहाँ पे आप जहाँ से व्यू देख सकते हैं। वहाँ ऊपर से देखा था हमने थोड़ी देर पहले, उससे भी ऊपर जहाँ पे मैं रुका हुआ था। और यहाँ थोड़ा सा ये चट्टाने वगैरह आगे आ गई हैं, तो भैया इस साइड एंट्री जो है अलाउड नहीं है, तो ऊपर जाने की बजाय एक काम कर सकते हैं, उस साइड थोड़ा नीचे की साइड चलेंगे, वहाँ से मैं आपको व्यू दिखा दूँ कैसा आने वाला है। बट बाकी आप इस साइड से थोड़ा सा मतलब संभल के जाना पड़ता है, छोटी छोटी स्टेयर्स हैं, और वहाँ तक जहाँ दिल करे ना वहाँ तक जा सकते हो आप। या जितने बड़े यार हैवी ड्राइवर, जैसे कि मैंने पहले बोला था, तो भैया रिस्क ड्राइवर जितने बड़े हो ना आप जा सकते हैं वहाँ पे। और उस साइड तक भी आप अगर इसको क्रॉस करना चाहो बड़े आराम से इसको क्रॉस कर पाओ, थोड़ी सी सावधानी के साथ। पानी का फ्लो है वो भी मतलब अभी देख सकते हो कि भैया हाल फिलहाल सितंबर का महीना है, तो कितना का है वो आपके सामने है। दोस्तों आप किसी भी हिस्से से अगर आ रहे हो यहाँ पे ना, तो एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है कि इतने ब्यूटीफुल जो नज़ारे हैं ना, उनको मेंटेन रखने के लिए थोड़ी सी हेल्प जो है आप लोगों की भी चाहिए। आप अगर यहाँ आते हो ना, कोई भी पैकेज वाला फूड या कुछ भी लेके आते हो ना, तो भैया यहाँ कचरा मत फैलाएं। उस साइड से निकल के आप यहाँ पे आते हो, यहाँ बैठने की थोड़ी जगह, और इस साइड आगे की तरफ जा सकते हो। कुछ अपना खाना पीना एंजॉय करना चाहो आप बड़े आराम से यहाँ बैठे कर, बट ये काम बिल्कुल भी ना करें। एक एक्स्ट्रा पॉलीथीन बैग लेके आ सकते हैं और उसमें सारा कचरा अपना डाल के वापस लेके जा सकते हो, और यहाँ डिस्पोज करने के बजाय कोशिश करो उनको अपने साथ वापस ले जाएँ गाड़ी में रख के। दोस्तों अभी जो फुटेज रिकॉर्ड की थी वो आर्य और ममता जहाँ बैठे हैं उनकी बैक साइड से की थी, और अभी मैं जिस जगह आया हूँ वो थोड़ा सा उनसे दूर है। और ये देखिए यहाँ से आप उतर के थोड़ा सा उबड़ खाबड़ से ये पत्थर हैं, थोड़ा सा बचते बचाते आप यहाँ बड़े आराम से पहुँच जाओगे। या फिर भैया सरेंडर करना तो आप वहीं बैठ जाइए, मोर देन सफिशिएंट है, काफ़ी दूर आप आगे बढ़िया नज़ारा वहाँ से दिखता है। तो कैसा फील आपको होने वाला है वो भी ज़रा मैं करवा देता हूँ। यहाँ पे आके हमें खुशी हुई ना हुई, लेकिन आर्या की खुशी आप देख सकते हो भैया। तो यहाँ पे अगर आप आते हो ना तो आपको खुद को पानी में भीगने से नहीं रोक सकते। अब भगवान भिगोए ना भिगोए, लेकिन आपका जो स्वभाव है ना यहाँ पे आके थोड़ा सा बदलने ही वाला है। और ये जो फील है ना यहाँ की, वो आपको मजबूर कर ही देगी कि आप भैया थोड़ा सा तो भीग ही लें। दोस्तों एक से दो घंटे का टाइम कब निकल गया पता नहीं चला। और अगर आप यहाँ भी आ रहे हैं तो मेरी सजेशन आपको यही है कि आप थोड़ा अर्ली मॉर्निंग आइए, ताकि यहाँ दो तीन घंटे बिताने के बाद आप सीता फूल की तरफ भी जा सको या कोई दूसरा फूल है वो भी एक्सप्लोर कर सको, क्योंकि यहाँ अगर आप नीचे आओगे तो एक दो घंटे कब निकल जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। ऊपर की साइड कुछ ऐसे नज़ारे आपको देखने को मिल सकते हैं। अब हम चलते हैं वापस, और वापस चलने से पहले थोड़ी सी पेट पूजा होना तो लाजमी है। अब हमने क्या खाया वो मैं आपको दिखा देता हूँ। शुरुआत हुई भैया चने से, और ये वाले जो चने हैं ना सुपर टेस्टी हैं, और यहाँ पे आपको बड़े आराम से मिल जाएंगे। और ये देखिए आर्या का भी मन ललचा गया। अब ये कोशिश तो कर रही है, अब ये भी एक्सप्रेशन जो इसके बताएंगे कि भैया इसको ये चने जो है कैसे लगे, बट शायद चने नहीं पहुँचे उससे पहले थोड़ी मिर्ची पहुँच गई और आप एक्सप्रेशन देख सकते हैं। बाकी हम चने एंजॉय करते हैं और ऊपर की साइड चलते हैं, और बाकी जो माहौल है और हमारा बाकी का सफ़र जो है वो हम साथ साथ आपको बताते हैं।
उस साइड से कहीं से हम नीचे से आ रहे हैं, हाँ बनवा लो। और ये हमारा तीसरा पड़ाव है ऊपर जाने के लिए, मतलब तीन बार रुक चुके हैं, सांस चढ़ चुके हैं। बीच में ये महात्मा बुद्ध जी की प्रतिमा है यहाँ पे। थोड़ा आप यहाँ पे थोड़ी देर दो मिनट रेस्ट करना चाहो कर सकते हो। बाकी भैया यहाँ से हमने पानी ले लिया भैया के यहाँ से।
और जो बाकी टूरिस्ट आए हैं उनसे पूछते हैं कि उन्होंने आप बताओ नीचे उतरना आसान था ऊपर चढ़ना?
ले बेटा।
नीचे उतरना।
और वापस ऊपर और जाना है, अभी हम आधी दूर आए हैं, आधी दूर और कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा।
ऊपर चढ़ने में अच्छा लग रहा है?
हाँ कुछ नहीं हो रहा मुझे।
अरे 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 अरे।
कुछ नहीं हो रहा मुझे। अब आप ये तो बताओ नीचे आपको पानी में वहाँ अच्छा लग रहा था?
देखो इसको देखो।
हाँ।
आप यहाँ पे कितनी देर के लिए आना चाहिए?
हम दस घंटे तक।
कितने घंटे तक?
दस।
हाँ।
इसको देखो गिलास से पानी नहीं पीना बोतल से पीना है।
हम्म। ये लो भैया, ये मॉडर्न लड़की है, ये कह रही ग्लास ग्लूस में यूज़ नहीं करती। I don't like disposals.
और अभी पी भी लिया इसने।
ओहो प्यासा देख सकते हो, बच्ची को भी इतनी प्यास लगी है।
हम्म हम्म।
हम्म। ये भैया ने बना दिया नींबू पानी। क्या क्या डाला इसमें आपने?
नमक डाले हैं चीनी डाले हैं नींबू डाले हैं और पानी डाल दिए हैं।
हाँ तीनों चीज़। चलो ठीक।
लाओ दे दो।
हम्म नॉर्मल पानी में बिल्कुल कोई ठंडा नहीं है। ये लो आप ये ट्राई करके देखो मैडम।
पियो।
हाँ मैं गोलू बताओ कैसा लग रहा है?
ओहो मिक्स फीलिंग है आई कांट एक्सप्लेन।
लीजिए।
लाइए जी ये गिलास है क्या दस रुपए का?
हाँ।
ओ बस रुको एक बार रुको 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 खिला रही हूँ मैं एक सेकंड।
भैया भीड़ यहाँ पे इतनी रहती है या
नहीं शाम तक पाँच बजे तक।
नहीं? भीड़ मतलब जितने लोग अभी आए हो।
भीड़ मतलब जनवरी फरवरी तक रहता है आ रहा है नवंबर दिसंबर तक।
नींबू और डाल दो ना।
हाँ बाकी टाइम कम रहता है।
हाँ।
नींबू।
फाइनली ऑलमोस्ट ऊपर आ गए हैं, थोड़ा सा हल्की सी हाइट हो रहा है बस, फिर उसके बाद नीचे गाड़ी की तरफ जाना है। ये बैठने के लिए जो मैं पहले आपको दिखा रहा था, यहाँ जगह बनी हुई बहुत ही अच्छी और मस्त, मतलब ऊपर बारिश से रोक बारिश से रोकने के लिए भी जगह बनी हुई है। लेकिन अगर क्या बोलते हैं,
टेढ़ी मेढ़ी आएगी तो नीचे।
हाँ अगर आप चारों साइड से देखेंगे तो देखेंगे यहाँ पे पेड़ बहुत ही ज़्यादा गहरे हैं, तो हवा बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं लग रही है। और पसीने से भी यार हाल बुरा, इतना बुरा हाल तो मतलब नहाते तो शायद इतने गिल्ले ना होते, बट बच्ची बहुत खुश है। फाइनली नीचे ममता लेके गई थी, ऊपर मैं लेके आया हूँ। वाह वाह, मोटे लोगों की कोई फ़ायदा नहीं है यहाँ आने का। भैया आप फिट हो, 500-700 सीढ़ियाँ चढ़ लेते हो तो यहाँ पे आना, अदरवाइज इधर मुंह मत करना। हो गुन्नू फाइनली ऊपर आके कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा।
क्या खाओगे अब?
मैगी।
ओ वाह, हाँ भाई छोटे उंडरू, हाँ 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 उंडरू को तो अच्छा लग रहा है। बोलो बताओ कैसा रहा एक्सपीरियंस आपका?
एक्सपीरियंस बहुत ही ज़बरदस्त है। दो चीज़ें हैं। पहली तो ये है कि दूसरे कपड़े लाने चाहिए थे ताकि हम चेंज कर सकते, बिना नहाए भी हम नहाए जैसे हो गया, बहुत स्वेटिंग हो गई है। दूसरी चीज़ ये है कि मुझे पतला होने की सख्त ज़रूरत है। <laughs> मोटे लोगों का कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म।
चलो ऊपर आते आते दम उखड़ गया बिल्कुल। जाते टाइम पे भी मेरे पास थी, आते टाइम अमन ने ले ली तो थोड़ी सी हेल्प होगी। सीढ़ियाँ थोड़ी ज़्यादा हैं, मतलब हाँ थोड़ा रेस्ट कर करके आ गए थे, बट हाँ काफ़ी सांस चढ़ गए थे।
बाकी छाता भी होना चाहिए आपका अपने पास अगर बच्चे से।
छाता भी हाँ होना चाहिए। आज बारिश नहीं हो रही हो रही अगर बारिश हो रही होती तो हम अब तक नीचे पहुंचने से पहले ही भीग चुके होते।
ये देखो जी, ये बन रही है गुनगुन की मैगी और ये गुनगुन यहाँ पे जिब लपलपाती हुई ग्रीन हसीन वादियों में बैठ के आज मैगी खाएगी। कैसा लग रहा है गुन्नू यहाँ पे आपको मैगी का इंतज़ार करते हुए?
बहुत अच्छा। मुझे मेरी तो फेवरेट है मैगी।
वाह, ये हमारे मैगी के चटोरे बच्चे, देखो कैसे ध्यान लगा के खा रहे हैं।
खाना पीना करने के बाद भैया हम इस साइड से थोड़ा आए थे, छोटे मोटे और रेस्टोरेंट है उनका भी नज़ारा मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो लोग खाना खा रहे हैं मोस्टली वही लोग होते हैं जो जाते टाइम अपना ऑर्डर दे के जाते हैं और वापस जब आते हैं तो उनको खाना उनका रेडी मिल जाता है। नॉनवेज के बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे, वेज में थोड़े लिमिटेड से ही ऑप्शन है। तो चलिए अब वापस चलते हैं और उम्मीद है मैंने आपको सारे व्यू पॉइंट भी अच्छे से कवर कर दिए, पूरी इन्फॉर्मेशन इस प्लेस की दे पाया हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों तो लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया सब्सक्राइब जरूर करना और Ranchi के कुछ और वीडियोज़ भी इस चैनल पे आने वाले हैं। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।